अब यह प्रीमेर प्रो को यूज करके हमें इस आडियो को और जो हमारा वीडियो इसको मर्च करना है और इस तरीके से महुत फर्द उसमें एडिटिंग कर सकते हैं जो मेरे पुराने वाले वीडियो होते हैं इसमें किस तरीके सा आप देखते हैं कि मैंने एडिटिंग करी व सिरीज चल रही है हुआरी वीडियों से उस सिरीज में रहते हैं तो उसके हिसाब से दे 50 जैसे मैंने नाम रख दिया इसका डे 50 या डी 50 रख देते हैं दे 50 तो मेरे लिए थोड़ा सा पहचाना असान हो जाएगा उसके बाद आप यहां पर देख रहा है एडिटिंग का पूरा इंटरफेस है यहां पर उपन हो जाएगा मैंने इसको select का लिए एडिटिंग का इंटरफेस उपन हो जाएगा अब यहां पर हम वीडियो फाइल को ड्राइग करके यहां प्रीमेर प्रो में लाके मैं यहां पर ड्रॉप कर देता हूं यह ताइम लाइन आपको दिख रहा है यहां पर हम लोग इसको ड्रॉप कर रहे हैं बहुत ही सिंपल इस पड़ गुड़ा वीडियो में जो आप देखते हैं एफेक्स और उन सारी चीजों की बात मैं नहीं कर रहा हूं नौर्मली हम लोग अभी यहां पर कुछ बेसिक चीज़ें देखने वाने तो आप यह देख सकते हूं यह वीडियो की टाइम लाइन है और इस वीडियो के साथ जो आडियो था बतब यह वहाला हमारा वीडियो है जो रॉ लेता हूं for example मैंने आपको बताया था है edited voice के लिए हम कुछ सामने जो है कुछ चीजें यूज करते है ठीक है जैसे 106 है day 106 है तो मैंने इसमें अगर आप देखो तो यह AU जो है यह आगे आपको जो दिख रहा है prefix ठीक है यह आगे prefix आपको AU मैंने यूज किया तो इसको भी कि यहां पर यह दोनों जो lines है आपकी यहां पर ठीक है यह दोनों ही lines आपकी match होनी चाहिए यह दोनों ही waves actually यह match होनी चाहिए और इनको match करने के बाद फिर आगे का आप काम start करेंगे एक बार मैं फोड़ा सा और उसको शुटा करते हैं तो आप देखो अगर यह match नहीं हो दी तो आपको आगे पीछे करके match कर सकते हैं और उसके बार मैं क्या करता हूं यहाँ पर C तो इन सब को मैं select कर लूँगा और यहां delete मैं press करके delete कर दूंगा और इस ब्लांक स्पेस को भी मैं यहां इस तरीके से नॉमली select करूपर होगा और delete press करने aí और यह तरीके से तरीके से हमें चाह присroat on मैं दिख रही है but यह वाली वाई-स हमारी original वाई स अब देखो यहां प्षोड़ा सा match नहीं हो रहा है आगे पीछ हो गया है चाहिए केवल केवल सी रबाऊंगा और केवल इस रवाली लेयर को को सब्सक्राइब कर देता हुं आगे अभी आप देखोगे तो बिल्कुल परफेक्ट हो जाएंगे आप फड़ा सा प्ले करके भी इसको देख सकते हैं और मैं इसको फड़ा सा और भी करता हूं यहाँ पर अगरा यह आपको दिखाई देंअं वडियो के इस भाला नहीं इस हमें जरूरत नहीं उसके बाद अगर हमें लगता है कि हमें कहीं पर कट लगाना है किस तरीके से लगा सकते हैं जो हमारे वीडियुस में देख्टे हैं मैं इतनी देर silent रहा यहाँ पर मैं कुछ बोला नहीं fine तो मैं क्या चाहूंगा कि यहाँ पर cut लग जाए इसी selected और फिर से shift करके मेरे कुछ जितना भी cut लगा रहा है for example इतना लगाना है तो मैं इतना cut लगा दूँगा देन वी तूल देन वी प्रेस करके मैं selection tool select कर दूँगा और वापस मैं इन तीनों को select कर दूँगा और यह वापस इसको जो blank space की उसको delete करके यह अभी जो merge हो गय आपके पास recordings है basic recordings है जैसे मैं record करता हूँ तो उनको किस तरीके साब edit कर सकते है Premiere Pro में अब बात आती है export करने की तो export करने के लिए आपको क्या करना है control plus M आपको प्रेस करना है control plus M और उसको प्रेस करने के बाद देखेंगे तो आपके सामने इस तरीके की window दिखाई देगी अब आप output name यहाँ पर जो भी देना चाहते हैं दे सकते हैं output यहाँ पर आप देखेंगे जो है आपको output की पूरी summary यहाँ पर दिखाई देगे और यह जो format है h.264 आपको select करना है preset match source high bitrate select रखना है use maximum render quality यहाँ पर select करना है और उसके बाद हम लोग यहाँ पर सीधे export के उपर click करनेगे तो आप देखोगे जैसे आप export के उपर click करोगे exporting start हो जाएगी जनरली वीडियो की length कितनी है और आप जिस भी system के उपर इसको edit करना है उस system की configuration क्या है इसके उपर depend करता है कि यहाँ पर जो export का time है वो कितना लगेगा fine तो फिर यह export हो जाएगा और जहाँ पर जिस भी output golden मे आप इसको export किया है वहाँ पर आप इससे देख सकते हैं तो वाइस इस पड़िकलर वीडियो में ताहीं कलता है ने इस वीडियो में लेंग गुलगा है